Hello guys, Janu here, one of your PTE tutor. So आज अपन बात करेंगे जो PTE EXAM BOOKING के टाइम में आपके साथ में फ्रॉड होता है उसके बारे में। किस टाइप का फ्रॉड आपके साथ EXAM BOOKING के समय में हो सकता है, इस वीडियो में ब्रीफली मैं पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ। किन किन बच्चों के साथ ये हुआ भी था उनकी डिटेल शेयर करूंगा आपके साथ में। पूरी वीडियो को एंड तक देखना। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जब भी आप ये EXAM BOOKING करते हो, इस एग्जाम के बाद में आपको पियर्सन किसी टाइप की वार्निंग नहीं देता। अगर आप इस तरीके से आपका एग्जाम बुक हो जाता है तो आपको कोई वार्निंग नहीं मिलेगी, डायरेक्ट आपकी आईडी बैन कर दी जाएगी। पूरी जिंदगी आप पीटीई का एग्जाम कभी नहीं दे पाएंगे, ये पक्का हो जाएगा। और ना ही आपकी पीटीई बेस पे कहीं पे फाइल अप्लाई हो सकती है। ये फ्रॉड किस टाइप का होता है, पहले मैं आपको स्क्रीन पे इस तरीके से दिखाता हूँ। देखो, तीन टाइप की मेल आती है आपके पास जब आपकी EXAM BOOKING डन हो जाती है, आप किसी थर्ड पार्टी से एग्जाम बुक करवाते हैं, किसी इंस्टीट्यूशन से, किसी टीचर से, वेरेवर। तो इस टाइप की आपके पास मेल्स आ जाती हैं तीन, है ना। वो तीन मेल्स आती हैं, उसमें एक मेल आएगी आपके पास पेमेंट इन्फॉर्मेशन की, जिसमें आपकी पेमेंट रिसीप्ट वगैरह कुछ आती है उस टाइप की। अब उस पेमेंट इन्फॉर्मेशन में अगर आपने वाउचर से एग्जाम बुक किया है तो पेमेंट तो डिटेल वो इस टाइप की होगी। बट अगर आपका फ्रॉड वाला सिस्टम है, वो फेक सिस्टम किस तरीके से वर्क करता है, लेट मी एक्सप्लेन। अब आप ये मेल देख रहे हैं, इस मेल के नीचे आपको पेमेंट इन्फॉर्मेशन का दिख रहा है। अब पेमेंट इन्फॉर्मेशन के नीचे मैंने वो, मैं कर दिया है। अब इसके अंदर पेमेंट नंबर दिया हुआ है, कार्ड होल्डर नेम दिया हुआ है, कार्ड टाइप वीजा कार्ड दिया हुआ है, कार्ड होल्डर कौन है, आप, जिसका एग्जाम बुक हो रहा है। अब आपको एक बात देखनी है कि क्या आपने किसी एजेंट से एग्जाम बुक करवाया, जिस एजेंट से उसको आपने पैसे दिए थे, रुपए दिए थे, it means, या फिर आपने अपना क्रेडिट कार्ड शेयर किया था। अगर आपने अपना क्रेडिट कार्ड शेयर किया तो यहाँ पे आपके कार्ड की डिटेल्स आएंगी, तो आपके कार्ड से पेमेंट हुई है, it means कोई फ्रॉड नहीं होगा, ये आपका सेफ है, सेफ साइड है। सेकंड फ्रॉड क्या है इसके अंदर, अगर आपको पेमेंट इन्फॉर्मेशन दिख रहा है, आपने उसको कार्ड नहीं दिया, then उसने क्या किया, एक वर्चुअल कार्ड क्रिएट किया, एक फेक कार्ड क्रिएट किया जो कि हो जाता है, ठीक है। फेक कार्ड क्रिएट किया, उस कार्ड से आपकी पेमेंट की एग्जाम की, वो पेमेंट की डिटेल्स ही आ गई है आपके सामने। अब फेक कार्ड से आपके साथ पेमेंट शेयर की उसने, एंड वो EXAM BOOKING आपको शो होगी, आप एग्जाम बाकायदा दे के आएंगे, बाकायदा आपका स्कोर भी आएगा। अब वो स्कोर आने के जस्ट बाद आपकी आईडी ब्लॉक कर दी जाएगी पियर्सन के द्वारा, बैन कर दी जाएगी, क्योंकि वो क्या करते हैं, इस, इस कार्ड को ब्लॉक करवा लेते हैं, इस कार्ड से पेमेंट रिफंड करवा लेते हैं, ट्रांजेक्शन ब्लॉक कर देते हैं, व्हाटएवर क्या करते हैं I don't know, but इस कार्ड को ब्लॉक कर देते हैं, जिससे आपकी आईडी बैन हो जाएगी। अब जो आपने एग्जाम फी की थी उनको वो पंद्रह हजार रुपये बच जाते हैं, जितने भी आप पे करते हो, I don't know, वो उनको बच जाते हैं। That's why वो आपको एग्जाम बहुत ज़्यादा सस्ता प्रोवाइड करवाते हैं या व्हाटएवर उनकी जो भी स्कीम होती है जिसमें आप लोग फंसते हैं या फिर जो ट्रस्ट कर लेते हैं, व्हाटएवर अपन जो कह सकते हैं ना। तो इस टाइप की आपके साथ अगर फ्रॉड हो रहा है तो उससे अवेयर रहना कि अगर आपकी मेल में आपने क्या चेक करना, अगर आपकी मेल में इस टाइप का कोई आया है नोटिफिकेशन या इस टाइप की मेल आई हुई है, पेमेंट इन्फॉर्मेशन चेक करनी है जब आप एग्जाम बुक करवाते हो, तो इस टाइप की अगर मेल आई हुई है तो मेल देखनी है आपने कि क्या उसमें ये पेमेंट इन्फॉर्मेशन दी हुई है और आपने अपनी कार्ड की आईडी नहीं प्रोवाइड करवाई थी, कार्ड डिटेल्स नहीं प्रोवाइड करवाई थी, इसका मतलब ये वर्चुअल कार्ड बनाया गया, फेक कार्ड, और अब आपकी आईडी बैन होने वाली है। तो इससे पहले कि आपकी आईडी बैन हो, एग्जाम को कैंसिल करवाओ उस एजेंट को फोन करके कि मैंने नहीं करना, एग्ज़ाम को कैंसिल करवाओ, बात खत्म। तभी आपके पैसे बच सकते हैं। अगर अदरवाइज़ एग्ज़ाम दे दिया आपने देन आपका एग्ज़ाम तो आपका एग्ज़ाम तो हो गया, स्कोर भी आ गया, पर आप आईडी अप्लाई नहीं कर सकते अपनी कहीं पे, फ़ाइल अप्लाई नहीं हो सकता, एम्बेसी के पास फ़ाइल नहीं जाएगी, आप शेयर नहीं कर सकते अपनी card detail, sorry score detail किसी को भेज नहीं सकते, और आईडी आपके लिए परमानेंटली ब्लॉक है। और उसका कोई भी इसका सोल्यूशन नहीं है, पॉइंट फाइव परसेंट सोल्यूशन है इसका कि हम पीएसएन को सॉलिड प्रूफ प्रोवाइड करें कि हमारे साथ फ्रॉड हुआ है और जो कार्ड हमने लगाया तो उसकी डिटेलिंग प्रोवाइड करें, तो बहुत बड़ा प्रोसेस रह जाता है उसके बाद में। अब देखिए सेकंड बात करते हैं कि आपको रियलिटी क्या है, कि मतलब कौन सी EXAM BOOKING सही है। इस टाइप की अगर आपका मेल आती है ना, इस मेल में पेमेंट इन्फॉर्मेशन नहीं आती, जस्ट आपका एक रिसीट आती है, वाउचर कोड हल्का सा वो लिखा और ये सब इस तरीके से मेल आ जाती है। तो इट मीन्स आपका वाउचर से एग्जाम फिल हुआ है, इट मीन्स आपका क्रेडिट कार्ड से फ्रॉड नहीं होगा, ये वाला फ्रॉड आपका बच गया है, ठीक है। तो अब आपके साथ फ्रॉड नहीं होगा, आपका जेन्युइन EXAM BOOKING हुई है, ठीक है। वो सभी जो वाउचर से पेमेंट करते हैं वो इस टाइप की मेल आएगी आपके पास। इस टाइप की मेल आना एक सेफ साइड है। बट इस टाइप की मेल में भी फ्रॉड कैसे हो सकता है कि आपका एजेंट था जो, उसने जीएसटी पेड वाउचर नहीं लिए होंगे, देन मे भी हो सकता है कि आपके साथ फ्रॉड हो जाए, बट उस फ्रॉड को फिर भी सोल आउट किया जा सकता है प्लेंटी फिल आउट करके। इस टाइप का फ्रॉड बहुत रेयर होता है, बट होते जरूर है वाउचर वाले भी। बट अगर आपका कार्ड से रिलेटेड फ्रॉड हुआ है तो उससे जरूर बचना। दैट्स वाई इस वीडियो को शेयर करना जिनके साथ भी ये फ्रॉड हुआ है, एंड अगर जिनके साथ फ्रॉड हुआ है उनका रेजोल्यूशन नहीं हो रहा, कुछ डिसीजन नहीं निकल रहा, तो आपको बहुत सॉलिड प्रूफ प्रोवाइड करवाना पड़ेगा पीयरसन को। एंड आप वहीं से ही EXAM BOOKING करवाएँ जिन पे आप बहुत ट्रस्ट करते हैं। कोई किसी भी टीचर से मत भरवाएँ दो तीन सौ चार सौ रुपये बचाने के चक्कर में, बट जिनसे आप ट्रस्ट करते हैं, जो बहुत वैलिडेट हैं या बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं, जिनका अब मैं डेली के 10 से 15 एग्जाम बुक करता हूँ अननोन स्टूडेंट्स के भी, टचवुड। बट अब मेरे को तो आप पकड़ सकते हो ना, मेरे को कह सकते हो ना कि अगर आपकी आईडी के साथ प्रॉब्लम हुआ है। Last two and half year से मैं EXAM BOOKING कर रहा हूँ, पर मेरे किसी भी स्टूडेंट के साथ ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि मुझे पता है ना रियलिटी क्या है। तो आप वहीं से EXAM BOOKING करवाएँ जो इंस्टीट्यूशंस आपके आसपास नज़दीकी पॉपुलर हैं, जिनको आप जा सकते हैं, पकड़ सकते हैं, कह सकते हैं, जिनसे निकलवा सकते हैं या फिर व्हाटएवर, है ना, उन्हीं से ही। ऐसे किसी से भी EXAM BOOKING मत करवाइएगा। So be aware and share जरूर करिएगा जिसके साथ भी ऐसा ना हो, दैट्स वाई शेयर जरूर करिएगा।